CDS Bipin Rawat का निधन हो गया है। उत्तराखंड के अन्य गांवों की तरह जनरल रावत का गांव सैंण भी पलायन से अछूता नहीं है। द्वारीखाल ब्लाक की बिरमोली ग्राम पंचायत के अंतर्गत पड़ने वाले उपग्राम सैंण तक पहुंचने के लिए मुख्य मोटर मार्ग से एक किलोमीटर पैदल रास्ता तय करना पड़ता है और इस रास्ते पे कभी CDS Bipin Rawat भी चल चुके हैं। उनके गांव में सन्नाटा पसरा है। कहा जा रहा है कि 29 अप्रैल 2018 के दौरे के बाद परिजनों ग्रामीणों की मांग पर जनरल रावत ने राज्य सरकार से गांव तक सड़क सुविधा उपलब्ध कराने का आग्रह किया था। ये सरकार ने स्वीकार करते हुए सड़क की स्वीकृति भी प्रदान कर दी। सड़क का निर्माण कार्य चल रहा है। बुधवार की शाम उनके निधन की खबर पर उनके चाचा फफक कर रो पड़े। बोले, गांव तक सड़क तो पहुंच जाएगी, लेकिन बिपिन अब गांव नहीं आएगा। खबर यही है और इससे लोग हताश हैं, निराश हैं, दुखी हैं, बहुत ही परेशान हैं कि bipin rawat कब आएंगे। उत्तराखंड के अन्य गांवों की तरह पलायन की मार झेल रहे सैंण अर्थात बिरमोली गांव को सड़क से जोड़ने की कवायद जनरल bipin rawat ने 29 अप्रैल 2018 के भ्रमण के दौरान कर दी थी। परिजनों ग्रामीणों ने सड़क निर्माण की मांग को लेकर के जब गांव पहुंचे, जनरल रावत के समक्ष भी ये मुद्दा उठाया था। जनरल रावत ने तत्कालीन मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत से गांव को सड़क से जोड़ने का आग्रह किया था। इस पर तत्काल कार्रवाई करते हुए सीएम ने लोक निर्माण विकास के अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए थे। लोक निर्माण विकास दुगड्डा के अधिकारी अभियंता निर्भय सिंह ने बताया कि सैंण गांव के लिए डाडा मंडी मदनपुर मार्ग का विस्तार किया गया है। सैंण गांव के लिए 4.750 किलोमीटर की सड़क स्वीकृति मिली है, जिसमें से 3 किलोमीटर सड़क कटान का कार्य हो चुका है। बाकी सड़क का निर्माण भी कार्य प्रगति पर है। लेकिन इसी सड़क पर 1 किलोमीटर पैदल खुद bipin rawat पहुंचे थे। जनरल bipin rawat ने थल सेना अध्यक्ष रहते हुए 30 अप्रैल 2018 को कोटद्वार के एमटी कैंप में गढ़वाल राइफल्स रेजिमेंट सेंटर की ओर से सैनिकों के परिवार के लिए आवास योजना फेज 3 का शिलान्यास किया था। तब गढ़वाल राइफल्स के कर्नल ऑफ रेजिमेंट उपसेना प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल शरद चंद और लेफ्टिनेंट जनरल हरीश ठुकराल भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए थे। उनका काम मानना था कि देश की रक्षा करते समय गढ़वाली सैनिक अपने घर परिवार को भूलकर देश की रक्षा में जुटा रहता है। ऐसे में सैनिकों के परिवारों को सुरक्षा सुविधाएं मुहैया कराने के लिए आवास योजना बनाई गई थी। शुरुआत में कोटद्वार में 250 फैमिली क्वार्टर बनाने के लिए प्रस्तावित भी थे। जनरल रावत की कहानी कुछ ऐसी ही है। उनके गांव में उनके चाचा का कहना है कि इस तरह की स्थिति होती चली जाएगी, किसी को अंदाज़ा नहीं होगा। लेकिन जनरल रावत को लेकर के उनके गांव में अभी भी लोग सन्नाटे में हैं, सदमे में हैं, हताश हैं कि आखिर ऐसे कैसे हो गया। यही बात लगातार लोगों के सामने जेहन में गूंज रही है।
जनरल रावत की कहानी इतनी ही नहीं है। द्वारीखाल के ब्लॉक प्रमुख महेंद्र सिंह राणा का कहना था, जनरल रावत केवल उत्तराखंड ही नहीं पूरे भारत का गौरव थे। उनके निधन से देश के एक वीर सपूत खो दिया है। उनके चाचा भरत सिंह बताते हैं, सड़क तो बनेगी लेकिन अब बिपिन गांव कभी नहीं आएगा। यही बात सबको डर लग रही है, यही बात सता रही है और यही बात लोगों को हताश और निराश कर रही है। किस तरीके से जिस सड़क को बनवाने के लिए रावत ने उस समय के सीएम को कहा, सड़क बन गई, आज फिर रावत वहां नहीं जा रहे हैं।